T20 world cup 2024 के 19वें मैच में भारतीय क्रिकेट टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए पाकिस्तान को एक लो स्कोरिंग मैच में केवल 6 रनों से मात दे दी। ये भारतीय क्रिकेट टीम की पाकिस्तान के खिलाफ टी20 वर्ल्ड कप में सातवीं जीत थी। इस जीत के बाद जहां भारतीय फैंस के चेहरे पे खुशी की लहर थी, वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान के फैंस का चेहरा उतर गया था। फैंस को इस मैच को देखने का जमकर क्रेज रहता है और वे कई बार अपने जीवन की कमाई भी खर्च करके मैच देखने जाते हैं। ऐसा ही एक मामला पाकिस्तान के एक फैन का भी था जिसने ट्रैक्टर बेचकर मैच की टिकट खरीदी थी। हालांकि टीम की हार के बाद वह टूट गया और उसका बुरा हाल हो गया। पाकिस्तानी प्रशंसक जिसने 3000 अमेरिकी डॉलर का टिकट पाने के लिए अपना ट्रैक्टर बेच दिया था, लेकिन अपनी टीम को मैच जीतते हुए नहीं देख पाया। एएनआई से बात करते हुए प्रशंसक ने कहा, मैंने 3000 अमेरिकी डॉलर का टिकट पाने के लिए अपना ट्रैक्टर बेच दिया है। जब हमने भारत का स्कोर देखा तो हमें नहीं लगा कि हम यह मैच हार जाएंगे। हमें लगा कि यह स्कोर हासिल किया जा सकता है। मैच हमारे हाथ में था। लेकिन बाबर आजम के आउट होने के बाद लोग निराश हो गए। मैं सभी भारतीय प्रशंसकों को बधाई देता हूं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम को टी20 वर्ल्ड कप 2024 में लगातार दूसरी हार मिल गई है। टीम को पहले यूएसए ने सुपर ओवर में हराया था, वहीं बाद में उसे भारत से भी हार का सामना करना पड़ गया है। ऐसे में उसके लिए राह अब मुश्किल होती जा रही है। टीम को अपने बचे हुए दोनों मैच बड़े अंतर से जीतने होंगे और यह भी उम्मीद करनी होगी कि यूएसए कम से कम एक मैच हार जाए।